हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर Tanuja kumari आप सभी का स्वागत अपने यूट्यूब चैनल में करती हूँ। आज मैं अपने इस वीडियो में उन सभी छात्रों के लिए जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, उन्हें यह जानकारी देना चाहती हूँ कि झारखंड सरकार के कैबिनेट के द्वारा झारखंड लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित किए जाने वाले सिविल सेवा परीक्षा के नए नियम की घोषणा कर दी गई है। इसके साथ ही साथ अब झारखंड लोक सेवा आयोग के द्वारा आयोजित परीक्षाओं को लेकर परीक्षार्थियों के मन में जो संशय था वह समाप्त हो गया है। मैं इस वीडियो में विस्तार से JHARKHAND COMBINED CIVIL SERVICES EXAMINATION RULE 2021 पर चर्चा करूंगी। मैं इस वीडियो में विस्तार से JHARKHAND COMBINED CIVIL SERVICES EXAMINATION RULE 2021 पर चर्चा करूंगी। आप सभी से निवेदन है कि इस वीडियो को प्रारंभ से अंत तक देखें तथा मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको मेरे द्वारा अपलोड किए जाने वाले वीडियोस से संबंधित नोटिफिकेशन आपको उपलब्ध हो सके। 2021 वर्ष प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे छात्रों के लिए यह एक सुनहरा अवसर है, क्योंकि एक तरफ झारखंड लोक सेवा आयोग के द्वारा 2021 में अब बड़े पैमाने पर नियुक्तियां की जानी हैं और साथ ही साथ भारत में पहली बार सामान्य पात्रता परीक्षा अर्थात कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट का आयोजन किया जाएगा। इस कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट का आयोजन नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी के द्वारा किया जाएगा। इस परीक्षा के द्वारा group B non gazetted, group C non technical तथा अन्य पदों के लिए एक प्रारंभिक परीक्षा ली जाएगी। इस परीक्षा में टेंथ पास, ट्वेल्थ पास तथा जो ग्रेजुएट लेवल के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए हम ये कह सकते हैं यहाँ पे कि त्रिस्तरीय जो है यहाँ पे परीक्षा इसके अंतर्गत आयोजित की जाएगी। मेरे द्वारा इस कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट पर एक वीडियो अपने यूट्यूब चैनल में अपलोड किया गया है। यदि आप उसे देखेंगे तो आपको इससे संबंधित सभी जानकारी प्राप्त हो जाएगी। जैसा, जैसे ही इस कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट का सिलेबस आता है, मैं उस सिलेबस पर तथा उसकी तैयारी कैसे की जाए एक वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड करूंगी। मेरे द्वारा करंट अफेयर्स 2020 पार्ट 1 का वीडियो अपने यूट्यूब चैनल में अपलोड किया गया है। सभी परीक्षार्थी जो JPSC परीक्षा 2021 में सम्मिलित होना चाहते हैं, कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट 2021 तथा अन्य प्रतियोगिता परीक्षा में सम्मिलित होना चाहते हैं, उनके लिए यह काफ़ी उपयोगी साबित होगा। मैं बहुत जल्द इसके सेकेंड पार्ट का वीडियो भी अपने यूट्यूब चैनल में अपलोड करूंगी। JPSC PT के लिए मैं उसकी तैयारी कैसे की जाए इस पर भी बहुत जल्द एक वीडियो अपने यूट्यूब चैनल में अपलोड करूंगी। आइए अब हम आगे देखते हैं कि झारखंड सरकार के कैबिनेट के द्वारा पारित Jharkhand combined civil services examination rule 2021 में किन बातों का उल्लेख किया गया है। अब यहाँ पे यदि हम बात करते हैं Jharkhand combined civil services examination rule 2021 के विषय में, तो इसमें जो उम्र सीमा है उसके विषय में जो निर्धारित किया गया है वह इस प्रकार से है कि Jharkhand combined civil services examination rule 2021 के अनुसार इस परीक्षा में शामिल होने की न्यूनतम आयु सीमा 21 वर्ष निर्धारित की गई है। अब यहाँ पे यदि शैक्षणिक योग्यता के विषय में हम बात करें तो Jharkhand combined civil services examination rule 2021 के अनुसार परीक्षा में शामिल होने के लिए न्यूनतम योग्यता स्नातक निर्धारित की गई है। और अधिक इसके विषय में यदि ये जो रूल बना है 2021 का, इसके विषय में हम बात करते हैं तो हम ये देखते हैं कि Jharkhand combined civil services examination rule 2021 के अनुसार झारखंड लोक सेवा आयोग के माध्यम से होने वाली 15 तरह की परीक्षाओं के लिए एक ही उम्र और शैक्षणिक योग्यता निर्धारित की गई है। JHARKHAND COMBINED CIVIL SERVICES परीक्षा रूल 2021 के अनुसार झारखंड लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित परीक्षाओं में कुल रिक्तियों से 15 गुना अधिक अभ्यर्थियों का चयन प्रारंभिक परीक्षा के माध्यम से किया जाएगा। तो यहाँ पे ये एक अच्छा मौका है कैंडिडेट्स के लिए जो परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए कि यहाँ जो है 15 टाइम्स जो है जितने अभ्यर्थियों का चुनाव होगा उतना जो है रिजल्ट निकलेगा और एक ये मौका देगा जितने भी हैं केपेबल स्टूडेंट्स उनके लिए इस एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए। Jharkhand combined civil services examination rule 2021 के अनुसार प्रारंभिक परीक्षा में रिक्त पदों से 15 गुना अधिक अभ्यर्थियों के चयन के लिए आरक्षित कोटे के कट ऑफ को 8% तक कम किया गया है। Jharkhand combined civil services rule 2021 के अनुसार हिंदी और अंग्रेजी विषय के अंक का अभ्यर्थियों के अंतिम मेरिट लिस्ट तैयार करने में कोई योगदान नहीं होगा क्योंकि इन्हें जोड़ा नहीं जाएगा। दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि झारखंड लोक सेवा आयोग की परीक्षा में अंग्रेजी और हिंदी विषय में अभ्यर्थियों को सिर्फ इन विषयों में क्वालिफाइंग मार्क्स लाना ही अनिवार्य होगा। Jharkhand combined civil services examination rule 2021 के अनुसार अंतिम रिजल्ट के उपरांत सेवा आवंटन के लिए अनारक्षित वर्ग का मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। Jharkhand combined civil services examination rule 2021 के अनुसार आयोजित मुख्य परीक्षा में अभ्यर्थियों का चयन साक्षात्कार के लिए रिक्त पदों की तुलना में ढाई गुना अधिक होगा।
इसी रूल के अंतर्गत हम ये भी और देख रहे हैं कि इस रूल 2021 के अनुसार यदि आरक्षित श्रेणी का अभ्यर्थी मेरिट लिस्ट में मेरिट के आधार पर सफल होता है तो उसे अनारक्षित वर्ग श्रेणी में रखा जाएगा। सेवा चयन में अनारक्षित श्रेणी के लाभ के विषय में यदि हम बात करें तो हम यहाँ पे ये देखते हैं कि JHARKHAND combined civil services examination rule 2021 के अनुसार अनारक्षित श्रेणी का अभ्यर्थी को यह सुविधा है कि वह अपने पसंद की सेवा में चयनित होने के लिए आरक्षण की सुविधा का फायदा ले सकेगा। अगर वह इस सुविधा को लेगा तो ऐसी स्थिति में उसे मेरिट सूची के अनारक्षित श्रेणी से आरक्षित श्रेणी में डाल दिया जाएगा। इस प्रकार अब झारखंड में रोजगार के नए अवसर जो हैं वो प्राप्त करने का मार्ग जो है वो JPSC के माध्यम से प्रशस्त हो गया है। मेरे द्वारा अपने YouTube channel पर JPSC द्वारा आयोजित प्रारंभिक परीक्षा से संबंधित वीडियोस जो हैं वो अपलोड किए जा चुके हैं तथा JPSC प्रारंभिक परीक्षा से पहले अन्य सभी महत्वपूर्ण विषयों पर वीडियो अपलोड करने का प्रयास मैं करूंगी। आप मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब करें जिससे आपको सभी अपलोडेड जो वीडियोस हैं उनके संदर्भ में नोटिफिकेशन प्राप्त हो सकेंगे। अगर मेरा यह वीडियो जो रूल 2021 के संबंध में मैंने बनाया है आप लोगों को पसंद आया हो तो कृपया इसे लाइक करें और सब्सक्राइब करें मेरे YouTube channel को तथा अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें। पहली बार हम यहाँ पे ये देख रहे हैं कि JPSC ने जो है ये रूल 2021 के अंतर्गत अभ्यर्थियों के लिए उम्र सीमा और कितने जो है जो रिजल्ट किस तरीके से निकाला जाएगा इसके विषय में क्लियर कट जानकारी हमें प्राप्त हो रही है। उम्मीद किया जा सकता है कि JPSC के थ्रू जो है बहुत सारी वैकेंसीज निकलेंगी और उन पे अपॉइंटमेंट भी होगा। इसी के साथ अपने इस चर्चा को यहीं पे विराम देती हूँ। Thank you, stay connected.